हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। PM Modi ने एक रिसेंटली interview दिया जहां पे वो इस चीज़ को मानते हैं कि भारत और China के बीच में रिलेशन काफ़ी ख़राब है। साथ में वो इस बात पे भी फोकस करते हैं कि भारत और China दोनों को अपने रिलेशन को सुधारना चाहिए। भारत दुनिया का one of the fastest growing economy है, वहीं दूसरी तरफ China दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट इकॉनमी है। तो इस लिहाज से भी हम कह सकते हैं कि ना ही तो China ना ही तो भारत वॉर अफोर्ड कर सकता है और बहुत हद तक हम ये कह सकते हैं कि दोनों देश एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है और अगर रिलेशन खराब होता है दोनों देशों का बीच में तो कहीं ना कहीं ग्रुपिज्म और क्रिएट होगा। और जिस तरीके से अभी ग्लोबल टेंशन बढ़ा हुआ है, ये चीज ना ही तो China के फेवर में रहेगा ना ही तो भारत के फेवर में रहेगा। इस वीडियो में हम कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स की मदद से समझेंगे कि किस तरीके से भारत और China के बीच में ट्रेड यानी कि व्यापार हो रहा है। उसके बाद हम ये भी जानेंगे कि PM Modi ने अपने interview में और क्या कहा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये फरवरी 2024 का एक लेटेस्ट आर्टिकल है जिसको पढ़ के हमें ये मालूम पड़ता है कि भारत और China के बीच में व्यापार बढ़ चढ़कर हो रहे हैं, लेकिन इसमें जो एक सबसे बड़ा डिस्टर्बिंग ट्रेंड देखा जा रहा है वो ये है कि China हमें अधिक सामान भेजता है और हम China को कम सामान भेज पाते हैं। इस चीज़ को पर्सनली मैं भी मानता हूँ और मेरे साथ बहुत सारे भारतीय हैं वो भी मानते हैं कि भारत के लोगों में कहीं से भी टैलेंट का कोई कमी नहीं है, लेकिन जिस हिसाब से सेंटर और स्टेट्स को एक कोऑर्डिनेटिव तरीके से काम करना चाहिए स्किल डेवलपमेंट में या अप स्किलिंग में, उस हिसाब से काम नहीं किया जा रहा है और कहीं ना कहीं उन सब मुद्दों के ऊपर फोकस किया जा रहा है जिस मुद्दे का आज कोई खास रेलेवेंस रह नहीं जाता। एज अ रिजल्ट हम ये देख सकते हैं कि बीते कुछ सालों में गवर्नमेंट ऑफ India ने मेक इन India इनिशिएटिव को काफी प्रमोट किया है, लेकिन कोई भी देश कभी भी 100% इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता है। एज अ रिजल्ट उसे कहीं ना कहीं किसी ना किसी देश से उसे रॉ मटेरियल्स इंपोर्ट करने ही पड़ेंगे। तो जो सबसे अजीब बात है वो ये है कि जिस चीज़ को हम भारत में डेवलप करने के लिए सोच रहे हैं उस चीज़ का भी जो हम रॉ मटेरियल्स मंगवा रहे हैं वो भी हम China से ही मंगवा रहे हैं। तो इन अ वे चाहे हम मेक इन India इनिशिएटिव को प्रमोट करें या डायरेक्टली हम China से ही सामान मंगवा लें, मैन्युफैक्चर्ड या फाइनल प्रोडक्ट, दोनों केसों में जो बेनिफिट है वो China को ही हो रहा है। और उसके बाद बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं, चाहे वो इकोनॉमिक फील्ड से हो चाहे वो डिफेंस फील्ड से हो, उनका बहुत ही साफ और स्पष्ट मानना है कि आज के डेट में पाकिस्तान भारत का कोई इमीडिएट खतरा नहीं है। जो खतरा भारत का है वो China है। और अगर हम इस टाइप का आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो हमें साफ समझ में आएगा कि China किस तरीके से हमसे आगे है। 2001 के पहले China वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर नहीं था। समय बदले, सर्कमस्टांसेस चेंज हुआ, तो एज अ रिजल्ट ये होता है कि 2001 में China वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करता है और इसके पीछे भारत China को सपोर्ट करता है। तो 2001 के बाद से जो व्यापार होना शुरू होता है भारत और China के बीच में, वो व्यापार काफी बैलेंस तरीके से व्यापार था। कहने का मतलब है कि जो उस वक्त डेफिसिट था वो काफी मिनिमल डेफिसिट था, यानी कि 0.19 बिलियन का डेफिसिट था। लेकिन उसके बाद से जिस तरीके से China और भारत के बीच में व्यापार शुरू हुआ यानी कि बढ़ा, उसके बाद से हम देख सकते हैं कि China हर वक्त एडवांटेजियस पोजीशन पे रहा और ये ट्रेंड और भी बदल जाता है 2014 से। अगर हम सिर्फ 2019 का डेटा को अगर हम देखें तो हमें मालूम पड़ेगा कि भारत और China दोनों मिलके लगभग कुछ 93 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का हम व्यापार करते हैं, जिसमें कि कुछ 57 बिलियन डॉलर का डेफिसिट हो जाता है। तो जब हमारे बीच में कोई ऐसे एक्सपर्ट आए जो हर वक्त पाकिस्तान पाकिस्तान करें, तो हमें ध्यान रखना है कि पाकिस्तान हमारा इमीडिएट थ्रेट नहीं है। जो रियल थ्रेट हमारे लिए है या कहीं ना कहीं जिसके बारे में हमें सोचना चाहिए वो है China. चाहे वो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग हो गया, चाहे वो ट्रेड हो गया, लगभग China हमसे हर फील्ड में आगे है। ये सुनते हुए और ये कहते हुए हमें बुरा लग सकता है, लेकिन डेटा हमारे सामने है जिसके मदद से हम भारत और China का जो कैपेबिलिटीज है उसको हम कंपेयर कर सकते हैं। लगभग पूरे दुनिया में 2020-21 में पूरा मार्केट बंद रहा, तो एज अ रिजल्ट दुनिया भर की इकॉनमी डिक्लाइन की है। लेकिन जैसे ही 2022 का डेटा जब हमारे सामने आता है तो उस वक्त हमें ये मालूम पड़ता है कि भारत और China दोनों मिलके कुछ 136 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का हम ट्रेड करते हैं, जिसमें कि 101 बिलियन का डेफिसिट रहता है। कहने का मतलब है इतना बड़ा डेफिसिट हम कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, और खास करके China के साथ। तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है ना कि क्यों China अरुणाचल प्रदेश या उस आसपास के रीजन को ये क्लेम करता है कि वो सारे जो रीजन है वो China के हैं। और उसके बाद बहुत हद तक जो गलवान वैली में क्लैश हुआ था या उसके पहले का जो चाइनीज फोर्सेस का जो एग्रेशन था, उसके पीछे का एक जो महत्वपूर्ण ताकत है वो ये है कि भारत का जो ट्रेड है, व्यापार है, वो China के ऊपर डेंजरसली डिपेंडेंट है। और इस चीज़ के बारे में हमें सोचना चाहिए और कहीं ना कहीं सेंटर और स्टेट्स को मिलके बहुत ही रोबस्ट प्लान बनाना चाहिए जिससे कि हम बहुत ही फास्ट तरीके से स्किल डेवलपमेंट कर सकें। उसके बाद जब भी हम वर्ड वॉर सुने तो हम उस माइंडसेट में ना रहें कि वॉर का मतलब यही होता है कि दो फोर्सेस आपस में टकरा रहे हैं या दोनों देश एक दूसरे के ऊपर बॉम्बिंग कर रहे हैं। जो वॉरफेयर का टेक्निक है वो काफ़ी बदला है, वो ट्रेड वॉरफेयर भी है, वो टैरिफ वॉरफेयर भी है, वो आपके देश का जो सर्वर है उसे भी हैक कर लेगा। और कहीं ना कहीं China इन सब चीज़ों के ऊपर काफ़ी फोकस किया है और इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि China बढ़ चढ़कर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे इन्वेस्ट करता है, जो कि हमारे देश में काफ़ी कमी है इस चीज़ का। अब क्योंकि भारत और China दुनिया का one of the most important countries में आते हैं, जहां पे भारत भी एक न्यूक्लियर पावर देश है, China भी एक न्यूक्लियर पावर देश है, दोनों की जनसंख्या ऑलमोस्ट बराबर है, हालांकि भारत में जनसंख्या ज़्यादा है China के कंपैरिजन में। तो इसलिए भी जब दो न्यूक्लियर पावर देश वॉर लड़ेंगे या किसी भी तरीके से अगर एक हद के बाद टेंशन बढ़ेगा तो वो चीज़ तो ऑफ कोर्स भारत और China के हक में बिल्कुल भी नहीं रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं उससे जो पूरे दुनिया भर का जो पीस है, जो एटमॉस्फेयर है, वो डेफिनेटली खराब होगा। और इस टाइम में जिस तरीके से रशिया यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है या ताइवान और China के बीच में टेंशन बढ़ा है, तो खास करके इन सब टाइम पीरियड में अगर कोई देश का प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि हमें डायलॉग और डिप्लोमेसी का इस्तेमाल करना चाहिए चीज़ों को रिजॉल्व करने के लिए, तो इन अ वे हम कह सकते हैं कि ये स्टेटमेंट अपने आप में काफ़ी रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट है। भारत और China के बीच में जो बॉर्डर को लेके इशू होता है वो सिर्फ वो हम कह सकते हैं कि दो एरिया या दो लोकेशन में ही होता है। एक तो अरुणाचल की तरफ होता है, दूसरा लद्दाख की तरफ होता है। लेकिन इस चीज़ से भी कहीं कोई इनकार नहीं है कि भारत और China के बीच में लगभग 22-23 हाई लेवल कॉन्वर्सेशन हो चुके हैं सिचुएशन को रिजॉल्व करने का गालवान वैली के बाद, लेकिन जो सिचुएशन है वो अब तक रिजॉल्व नहीं हुआ है और बहुत सारे ऐसे मल्टीपल रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि China और भारत दोनों एलएसी रीजन के आसपास बढ़ चढ़कर इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहे हैं। बीते कुछ सालों में खास करके जब से China के प्रेसिडेंट शी बने हैं तब से उनका एग्रेसिव बिहेवियर के कारण दुनिया में कहीं ना कहीं जो देश जिनका China के साथ रिलेशन अच्छे नहीं है वो किसी ना किसी फॉर्म का वो ग्रुप को क्रिएट किए हैं। बहुत हद तक क्वाड के बारे में ये कहा जाता है कि ये ग्रुप डायरेक्टली China को काउंटर करने के लिए ही बनाया गया है। हालांकि यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान या भारत, इन सभी देशों में अगर आप एक चीज कॉमन ढूंढेंगे तो ये चारों देश किसी न किसी फॉर्म का डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं। इसी इंटरव्यू में पीएम मोदी ये भी फोकस करते हैं कि भारत दुनिया का ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बन सकता है क्योंकि यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है या यहाँ के जो लोग हैं वो काफी स्किल्ड हैं और कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट है वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को सपोर्ट करते हैं। और उससे भी बड़ी बात क्या है कि भारत में जो ट्रांजिशन ऑफ पावर होते हैं, कहने का मतलब है कि जब भी लोकसभा चुनाव होता है और एक पार्टी हार के जब दूसरा जब कोalition सरकार बनाते हैं तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि भारत में जो ट्रांजिशन ऑफ पावर होता है वो काफी शांति तरीके से होता है। तो इन अ वे कोई भी जो इन्वेस्टर होता है वो उसी देश में इन्वेस्ट करना चाहता है जिस देश में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो, जिस देश में जो ट्रांजिशन ऑफ पावर हो वो काफी स्मूथ हो और साथ में बिजनेस करने के लिए जो नियम कानून हो वो काफी ट्रांसपेरेंट हो। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि पीएम मोदी के द्वारा जो इंटरव्यू दिया गया और जिस तरीके से ये फोकस करते हैं भारत और China के बिगड़ते हुए रिलेशन को और साथ में ये भी बताते हैं कि हमें रिलेशन को अच्छा करना है, ये अपने आप में काफी एक अच्छा स्टेटमेंट है। हालांकि अगर आप ऐसे बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ेंगे तो एक चीज तो आपको मानना ही पड़ेगा, वो ये है कि China भारत से लगभग हर फील्ड में बहुत ही आगे है। ऐसा नहीं है कि हमारे में कैपेबिलिटीज नहीं है, हमारे में भी बहुत कैपेबिलिटीज है, पोटेंशियल है, लेकिन फिर भी जिन मुद्दों को हमें एड्रेस करना चाहिए उन मुद्दों को हम एड्रेस नहीं करते हैं और हर वक्त हम 300 साल 400 साल पहले ही जाके इतिहास को पलटते रहते हैं और उसी इतिहास को हम प्रेजेंट में लाके उसके ऊपर हम डिस्कशन करते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.